नारद जी की ताज़ा खुसुर फुसुर को मिस ना होने दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।
chhattisgarh राज्य समर्थन मूल्य धान खरीदी computer ऑपरेटर संघ ने एक अनोखा प्रदर्शन raipur में किया। नियमितीकरण की मांग को लेकर बंजारीधाम मंदिर में कंप्यूटर ऑपरेटर संघ ने satbhudhdhi maha yagya किया। प्रदेश भर के धान खरीदी केंद्र में काम कर रहे कंप्यूटर ऑपरेटर्स इस यज्ञ में शामिल हुए। इससे प्रदेश भर के धान खरीदी केंद्र प्रभावित हुए। इन केंद्रों में रिकॉर्ड का काम नहीं हो पाया। संघ के अध्यक्ष ने बताया कि बारह साल से वह कंप्यूटर ऑपरेटर के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। शासन ने हमारी नियुक्ति तो की है, लेकिन कर्मचारी के रूप में जो अधिकार मिलना चाहिए वह आज तक नहीं मिला है। सरकारों ने हमारी ओर कभी ध्यान नहीं दिया।
हमारी मुख्य मांग तो नियमितीकरण का है, लेकिन वर्तमान में हम जो बारह सालों से कार्यरत हैं, हमको जो सेवाएं ली जा रही है विगत बारह सालों से जारी है, जिसमें नौ माह का ही वेतन शासन द्वारा दिया जाता है, तीन माह के लिए कोई नियम कानून नहीं है। और आज के डेट में भी हमको कर्मचारी का दर्जा नहीं किया गया है। मूलतः हम खाद्य विभाग से हैं, खाद्य विभाग ही नौ माह का हमारा पेमेंट करती है। हमारी मुख्य मांग वही है कि हमारा जो बारह माह का पेमेंट खाद्य विभाग से हो और वर्तमान संविदा वेतनमान जैसे अन्य विभागों में सभी को मिल रहा है, हम भी शासन के अंग हैं और शासन जो कार्य हमसे लेना चाहती है तो हमको कहना चाहिए सुबह से लेकर रात तक सेवा देनी पड़ती है। तो वर्तमान जो संविदा वेतनमान है अठारह हजार चार सौ बीस हमको प्रदाय किया जाए, यही हमारी मांग है। और अभी हमारा स्थानांतरण अवैधानिक तरीके से कर दिया गया है, जिसमें एक एक व्यक्ति को सौ से डेढ़ सौ किलोमीटर तक दूर जाना पड़ा है, जिसका कोई अलग से भत्ता नहीं दिया गया है, जो एक न्याय संगत नहीं है। सरकार हमेशा न्याय की बात करती है, लेकिन हमारे साथ अन्याय कर रही है।
उनका एक एक dhan kharidi की बात जो चल रही है, उसके जो मुख्य सूत्रधार हैं, जिनके द्वारा धान उपार्जन केंद्र में पूरे रिकॉर्ड संधारण किए जाते हैं, वो है धान उपार्जन केंद्र के कंप्यूटर ऑपरेटर। ये ऑपरेटर अपनी पूरी सहनशीलता के साथ पिछले तेरह चौदह वर्षों से किसानों के लिए जूझती रही है, लेकिन पिछले सरकार में भी इनके हितों के लिए किसी ने ध्यान नहीं दिया। वर्तमान में जो नियमितीकरण की मांग है वो तो हमारे पूरे राज्य भर के अनियमित कर्मचारियों की मांग है, लेकिन इनके साथ दो अजीब सी घटनाएं हैं जिनके लिए सब ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे। एक तो ये खाद्य विभाग के कर्मचारी हैं, लेकिन इनको खाद्य विभाग अपना कर्मचारी नहीं मानती है। इसके लिए इन्होंने बहुत अभिनव तरीका अपनाया और आज dhan kharidi के केंद्र में dhan kharidi जरूर हो रही है, लेकिन रिकॉर्डों का संधारण नहीं हो रहा है। ये अपना विरोध दर्ज करने का इससे बेहतरीन अवसर नहीं चाहते थे कि ऐसा निर्मित कभी और करने की स्थिति निर्मित हो, लेकिन आज इन्होंने यज्ञ के माध्यम से शासन को यह अवगत करा दिया है कि आज dhan kharidi की व्यवस्था कितनी लचर हो गई है एक दिन में ही। तो इनकी महत्ता को समझे और chhattisgarh शासन इनको खाद्य विभाग के कर्मचारी माने। कर्मचारी केवल नौ महीने का तनख्वाह खाद्य विभाग से पाते हैं, और इनको पूरे बारह महीने का काम लिया जाता है, तो इनको बारह महीने का तनख्वाह पूरा जो है वो खाद्य विभाग से मिले और इनको जो chhattisgarh शासन के द्वारा जो संविदा वेतन निर्धारित है वो दिया जाए। मूलतः इनको पिछले बारह वर्षों में जो इनको वेतन की वृद्धि हुई है और वर्तमान में जो संविदा की वेतन है उसका चालीस से साठ परसेंट ही इनको मिल पाता है। तो इसके लिए शासन का ध्यान आकर्षित करने के लिए आज ये यज्ञ किया गया है। और शासन यदि इस बात पर सचेत नहीं होती है तो हम शासन के अंग जरूर हैं, लेकिन हमारी भी भूख को समझे, हमारी भी मांगों को समझे, अन्यथा समाज इसका सामाजिक विरोध होगा।
khabarchi news के लिए raipur से ममता मानकर की रिपोर्ट।
नारायण नारायण।